Hello friends, Competition Community के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं CGPSC prelims oriented science and technology के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को, और आज के सेशन में हम उन जोन्स को कवर करने की कोशिश करेंगे जहां से बार-बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या इंपॉर्टेंट जोन होता है। हमारा टेक्नोलॉजी का जो एमसीक्यू सीरीज़ है उसमें दो महत्वपूर्ण सेशन होंगे, जिसमें पहले सेशन के अंतर्गत कुछ क्वेश्चंस को आज हम कवर करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले ये पार्ट देखिए कि पहला जो है इसमें क्वेश्चन देखिए, पहला नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? Which of the following is not correctly matched. तो पहला है अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र अहमदाबाद में है क्या? राष्ट्रीय सुदूर संवेदी केंद्र हैदराबाद है, है ना? इसरो सैटेलाइट सेंटर श्रीहरिकोटा है, उसके बाद विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर या सैटेलाइट सेंटर त्रिवेंद्रम है। फ्रेंड्स, आप एक बात याद रखिएगा, आप विगत वर्षों के पीएससी पेपर को देखेंगे तो आपको बार-बार एक जगह से क्वेश्चन पूछा है कि इसरो के जो सेंटर्स हैं, अलग-अलग जो सेंटर हैं, वो सेंटर से रिलेटेड बार-बार क्वेश्चन पूछा है। चाहे व्यापम की बात करें, पीएससी की, तो दोनों चीज़ों में, दोनों एग्जाम में ये जगह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपको अगर ये पूरा सेशन कवर करना है तो हमारा जो प्लेलिस्ट है उसमें आप देखेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी में स्पेस टेक्नोलॉजी के सेक्शन में क्या है, ये सेशन कवर किया गया है। या फिर आपको पीडीएफ चाहिए तो Competition Community डॉट कॉम के वेबसाइट में जाके डाउनलोड सेक्शन पे इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देखो, थोड़ा सा आपको इसमें नॉलेज की ज़रूरत है, यहाँ पे फैक्चुअल पार्ट है कह सकते हैं। तो स्पेस ऐप का स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, ठीक है, अहमदाबाद में देखिए टोटल तीन महत्वपूर्ण सेंटर हैं, तो दो बार बार पूछे जाते हैं। एक है पी आर एल है, फिजिक्स रिसर्च लेबोरेटरी, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला। तो father of space technology doctor Vikram Sarabhai, वो पहले यहीं पे काम कर रहे थे। आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग सा फैक्ट बताना चाहूँगा कि इसकी स्थापना हमारे आज़ादी के पहले ही हो गई थी, ठीक है। और दूसरा पूछा जाता है ये आपका स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, ठीक है, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर जो होता है ये है सैक, इसे हम कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये दोनों चीज़ें जो हैं आपका बार बार पूछा जाता है, तो ये तो करेक्टली मैच्ड है। उसके बाद देखते हैं राष्ट्रीय सुदूर संवेदी केंद्र हैदराबाद, और यहाँ पे सुदूर संवेदी रिमोट सेंसिंग से संबंधित जो क्वेश्चन है विगत वर्ष के पीएससी पेपर में पूछा है। तो आपको यहाँ पे देखना है क्या है, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर, तो एन आर एस और सी आर आई। तो इसी प्रकार सिमिलरली एक और नाम आता है आई आई आर एस, ठीक है, हो भी हो सकता है आज के सेशन में वो क्वेश्चन देखने को मिल जाए, क्योंकि हम आए हुए क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं ज़्यादातर। तो यहाँ पे देखते क्या है कि जब हम एन से स्टार्ट होने वाले नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर और Indian Institute of Remote Sensing, ये दोनों में ही कंफ्यूजन होता है। तो मैं आपको ट्रिक बताया था आप याद रखना नेशनल हाईवे और आपको आईडी मांगा गया, आप नेशनल हाईवे में बाइक चला के जा रहे हैं और आपको आईडी मांगा ट्रैफिक पुलिस ने, तो आप याद रखेंगे एन से स्टार्ट होने वाला जो सेंटर होता है हैदराबाद है, तो यहाँ पे एन से स्टार्ट होने वाला सेंटर है क्या? यस, तो इसका जो है मैच्ड क्या है, कौन सा है? हैदराबाद है, तो ये करेक्टली मैच्ड है, इंग्लिश वाला इधर आ गया है, ठीक है। और आई I R S जो है Indian Institute of Remote Sensing अगर होता तो उसका जो सेंटर होता देहरादून होता। तो ये N H R I R, N H जो है नेशनल हाईवे और I D को आप याद रखेंगे, ये बार बार आपको कंफ्यूजन क्रिएट करेगा क्योंकि रिमोट सेंसिंग दोनों में ही लिखा हुआ है, ठीक, तो दोनों करेक्टली मैच्ड है। फिर देखो इसरो उपग्रह केंद्र, इसरो सैटेलाइट सेंटर श्रीहरिकोटा, और चौथा है इसरो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर त्रिवेंद्रम, इसे वी एस एस सी कहते हैं, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर, ये जो है त्रिवेंद्रम में ही है, तिरुवनंतपुरम भी कहते हैं इसे। तो बच गया कौन सा? सी, तो सी इसका उत्तर होगा जो करेक्टली मैच नहीं है। अब आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसका सेंटर है कहाँ, तो इसका सेंटर है इसरो उपग्रह केंद्र का बेंगलुरु, तो यहाँ पे इसका सेंटर है बेंगलुरु, तो यहाँ पे याद रखिए, अपडेट कर लीजिए आप लोग, ठीक, ये बातें क्लियर हो गई। तो ये पहला क्वेश्चन है जो बहुत सारे फैक्चुअल चीज़ों को लेके आया था और आपको हो सकता है डिफिकल्ट लगा हो, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। दूसरा देखिए, P S L V C thirty seven द्वारा 15 फरवरी 2017 को एक ही उड़ान में कितने उपग्रहों का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया? ये पीएससी का एग्जैक्ट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हमने इसे इसलिए लिया है क्योंकि ये भारत के इतिहास का एक कहना चाहिए बहुत स्वर्णिम घटना थी कह सकते हैं, क्योंकि इसके बाद इसरो का जो कॉमर्शियल एंगल है, उसका जो व्यावसायिक एंगल है, जैसे कि हमको पता है कि इसरो की दो व्यावसायिक इकाइयाँ हैं, एक का नाम है एंट्रिक्स कॉरपोरेशन जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बयानवे में हुई थी, और दूसरे का, दूसरी व्यावसायिक इकाई जो हाल में खुला है छः मार्च 2019 को उसकी स्थापना हुई थी। तो इस N S I L New Space India Limited जो है वो वर्ष 2019 में स्थापना हुआ था। तो वो एक्चुअल में क्या है, देखो 104 सैटेलाइट हमने छोड़ा है, तो बहुत सारे विदेशी सैटेलाइट को हमने छोड़ा है, और उसके बदले में उसका एक कॉमर्शियल एंगल ये है कि उन कंट्री ने इंडिया को पे किया होगा, तो रेवेन्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से कमर्शियल एंगल में ये बहुत बड़ा एक बहुत बड़ी घटना थी। तो याद रखेंगे इसके बाद जो है हम छोटे-छोटे नैनो सैटेलाइट और बहुत छोटे स्मॉल सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए एक लॉन्चिंग व्हीकल एस एस एल वी का भी निर्माण किए, जो छोटे-छोटे सैटेलाइट को लॉन्च करेगा, ठीक है। ये बेसिकली क्या है, आ, हमारा कमर्शियल एंगल को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए। तो इस क्या इस क्वेश्चन में जो है देखिए याद रखिएगा इसका ऑप्शन जो है 104 सैटेलाइट है, जिसमें कि आ, जो है विभिन्न देशों के जो है यहाँ पे सैटेलाइट को हमने छोड़ा था। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट क्वेश्चन में, तो नवीनतम जानकारी के अनुसार अंतरिक्ष में भारत के पहले मानवयुक्त मिशन गगनयान के बारे में कौन सा कथन असत्य है?
फॉल्स स्टेटमेंट पूछा है यहाँ पे। तो देखो गगनयान आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंटेंट है। और यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं, इसे वर्ष इसे साल 2023 में लॉन्च किया जाएगा। अभी अभी देखते हैं आगे। दूसरा, यूएसए भागीदार राष्ट्र है क्या? नहीं, ये तो रशिया भागीदार, रशिया हेल्पिंग कंट्री है, रशिया हेल्पिंग कंट्री है। और जो तीन एस्ट्रोनॉट जाने वाले हैं उन तीनों को ट्रेनिंग कौन दे रहा है? रशिया दे रहा है। तो सेकंड तो गलत ही हो गया, तो उत्तर क्या हो गया? बी तो मिल ही गया। अब बाकी सब चीज़ें सही होनी चाहिए। मानव रोबोट व्योम मित्र शामिल है। यस, व्योम मित्र क्या है? एक ह्यूमन ह्यूमनाइड है कहना चाहिए। ह्यूमनाइड इसलिए कहते हैं क्योंकि उसके जो है उसका पैर का नीचे वाला पार्ट नहीं है, मतलब कमर से नीचे वाला पार्ट नहीं है, ऊपर का पार्ट है। और मानव भारत का जो मेडन जो है मिशन टू द स्पेस है, पहला मानव युक्त मिशन है। इस मिशन को हम तीन स्टेज में छोड़ने वाले हैं। पहले दो स्टेज वन एंड टू जो होगा ये अनमैंड होगा, बिना मानव युक्त होगा। पहले हम टेस्ट करेंगे वहाँ पे इन सभी चीज़ों को, और टेस्ट करने के बाद है फाइनली हम तीसरा जो है उसमें हम तीन एस्ट्रोनॉट जो जाने वाले हैं उनको भेजेंगे। और पहले दो में जो है एक मानव का काम कौन करेगा? व्योम मित्र काम करेगा। इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक। ये बात सभी को क्लियर हो गई। अब देखते हैं नेक्स्ट जो है भू स्थिर उपग्रह घूमता है, the geo stationary satellite rotates. तो ऑर्बिट ऑफ द सैटेलाइट को भी हमने कवर किया हुआ है सेशन में, आप जरूर देखिएगा, ठीक है, हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा उसे। और यहाँ पे ऑप्शन क्या है, किसी भी ऊंचाई पर है क्या, स्थिर ऊंचाई पर है, ध्रुव के ऊपर ऊंचाई पर है, या उसके द्रव्यमान पर निर्भर करती है किसी भी सैटेलाइट की ऊंचाई, इस टाइप से दिया हुआ है चौथा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम जियो सैटेलाइट की बात, जियो स्टेशनरी की बात करते हैं, दो प्रकार की चीज़ें होती हैं यहाँ पे, याद रखिएगा। इक्वेटर के ऊपर ही जियो स्टेशनरी और जियो सिंक्रोनस आता है। यदि वो एलिप्टिकल है, दीर्घवृत्ताकार है, उस केस में वो जियो सिंक्रोनस हो जाता है। और जियो स्टेशनरी क्या होता है, हमारा जो इक्वेटर है, विषुवत रेखा है या भूमध्य रेखा, उस पर कोई भी एंगल नहीं बनाता, जीरो एंगल बनाता है। तो यहाँ पे याद रखेंगे। तो यहाँ पे पहला उससे संबंधित तो कुछ चीज़ें दी हुई नहीं है, लेकिन एक बात समझ में आई कि सी इसका गलत उत्तर है, क्योंकि ध्रुव के ऊपर लिखा है, ये तो इक्वेटर के ऊपर रहता है जियो स्टेशनरी, किसी भी ऊंचाई पर नहीं होता है। Thirty six thousand, thirty six thousand kilometre की ऊंचाई पर, निश्चित ऊंचाई पर होता है। तो यहाँ पे स्थिर ऊंचाई पर बी इसका सही उत्तर होगा। ये बात सभी को क्लियर हो गई। आगे बढ़े तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के वर्तमान अध्यक्ष है, इसरो के नए चेयरमैन का नाम पूछा है, वर्तमान चेयरमैन का। तो अगर कोई भी आप पुरानी किताब पढ़ रहे होंगे तो इस क्वेश्चन को मिस्टेक करके आएंगे। वर्तमान में जो याद रखना चौदह के, के सिवन साहब को हम आ, मतलब इंस्टेंटली आप टिक कर आएंगे और वो गलत हो जाएगा, क्योंकि चौदह जनवरी को इनका कार्यकाल खत्म हो गया था और पंद्रह जनवरी से जो है नए चेयरमैन ज्वाइन किए थे। अब कौन है नए चेयरमैन देखते हैं। पहला के सिवन साहब तो नहीं होंगे क्योंकि वो अब फॉर्मर हो गए, मतलब वो जो है भूतपूर्व जो है क्या हो गए, अध्यक्ष हो गए। उसके बाद यू आर राव, ये तो भी फॉर्मर जो है चेयरमैन है आप इसरो। उसके बाद एस सोमनाथ है, राधाकृष्णन है, राधाकृष्णन नहीं है, राधाकृष्णन भी फॉर्मर है, ठीक है, मतलब उससे भूतपूर्व इसरो के चेयरमैन रह चुके हैं, ठीक है, के सिवन साहब के और पहले वो थे। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे एस सोमनाथ, एस सोमनाथ याद रखेंगे, एमिनेंट जो है स्पेस साइंटिस्ट हैं और G S L V mark three बनाने में इनका बहुत योगदान है, ये एक्सपर्ट हैं लॉन्च व्हीकल के टेक्नोलॉजी के लिए। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो गया, सी, एस सोमनाथ जो है होंगे, ठीक है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और कौन से नंबर के इसरो के चेयरमैन है इसे भी आप नोट करिए। तो ये होंगे ग्यारहवें नंबर के चेयरमैन, ठीक है, इलेवेंथ नंबर के चेयरमैन होने वाले हैं, मतलब हो चुके हैं क्योंकि फिफ्टीन जैन से इनका कार्यकाल प्रारंभ हो गया है, ठीक है, जो अगले चार साल के लिए रहेगा। अब अगले अगला देखते हैं, सही मिलान है, करेक्टली मैच्ड। इसरो की वाणिज्यिक इकाई, यस हम यहाँ पे पढ़े हैं, ये सही मैच है। दो इसरो की वाणिज्यिक इकाई है, कमर्शियल यूनिट है, एक है एन एस I L, दूसरा एंट्रिक्स कॉरपोरेशन, एंट्रिक्स कॉरपोरेशन, तो यहाँ पे इसे याद रख लीजिए, ठीक। उसके बाद देखते हैं आ, <clears throat> दूसरा है U R Rao satellite centre, U R S C, ठीक है, आपको सही चीज पूछा है तो पहला भी मैच्ड है U R Rao satellite centre. अभी आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय सुदूर संवेदी केंद्र एन आर एस सी देहरादून, तो एन एच नेशनल हाईवे और I D से याद रखेंगे, तो एन से स्टार्ट हो रहा है राष्ट्रीय नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर, तो ये दिया हुआ देहरादून, तो नेशनल एनआरएससी होता तो हैदराबाद होना चाहिए, तो ये तो क्या है आपका सी गलत हो गया। उसके बाद देखिए भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान आई I R S है, तो ये डी होना चाहिए, मतलब I D होता है तो देहरादून होना चाहिए, लेकिन ये हैदराबाद है तो ये आपका डी भी गलत उत्तर है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे जो बी वाला ऑप्शन छूट गया था हमसे, ठीक है, बी वाला option U R Rao satellite centre ये बेंगलोर में ही है, बिल्कुल करेक्ट है ये। तो ए एन बी देखिए यहाँ पे ऑप्शन है क्या, A B S, option number A, A और बी फर्स्ट जो है इसका सही आंसर है, आंसर है। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number seven, question number seven को देखिए यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सेवन में यहाँ पे दिया है भारत की पहली मिसाइल का नाम क्या है? विक्रांत, कावेरी, अग्नि और पृथ्वी। आप सभी को पता होगा भारत ने अपना मिसाइल बनाना किस प्रोग्राम के तहत स्टार्ट किया था? आईजीएमडीपी, ठीक है। आईजीएमडीपी को समझते हैं, integrated guided missile development programme, ठीक है, एकीकृत गाइडेड मिसाइल यानी जो है प्रक्षेपास्त्र विकास कार्यक्रम कब स्टार्ट हुआ था? उन्नीस सौ तिरासी से स्टार्ट हुआ था। कौन जो है इसका नेतृत्व कर रहे थे? डॉक्टर कलाम इसका नेतृत्व कर रहे थे, ठीक है। कब खत्म हुआ? वर्ष 2008 में खत्म हुआ। तब हमने क्या है पांच, इस दौरान उन्नीस सौ तिरासी में हमने पांच महत्वपूर्ण मिसाइल बनाने का टारगेट रखा था, that is P A T N A, ठीक है, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश, ठीक। तो पृथ्वी जो है सबसे पहला मिसाइल हमने यहाँ पे बनाया था, तो यहाँ पे इसमें याद रखेंगे पृथ्वी जो है आपका सबसे पहला मिसाइल है भारत का, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप क्या करेंगे, त्रिशूल, त्रिशूल के बारे में मैंने बताया था कि शंकर भगवान से फेंक के मारते हैं, तो सरफेस में खड़े हैं और एयर में अटैक कर रहे हैं, तो सरफेस टू एयर है। तो त्रिशूल जो है आप क्या देखते हैं यहाँ पे सरफेस टू एयर है, तो ये क्या है, सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं क्या ये क्या होना चाहिए, सरफेस टू एयर होना चाहिए अगर सही उत्तर होता तो। पृथ्वी के बारे में क्या कहा था, पृथ्वी यानी कि जमीन हम कह सकते हैं। तो जब भी चीज़ें याद होती हैं कि पृथ्वी में कोई भी चीज़ें जो हो रही है वो एक सरफेस से दूसरे सरफेस में, तो सतह से सतह याद रखेंगे। तो ये क्या है, सतह से सतह है, है ना। तो यहाँ से सतह से हवा है, तो ये भी गलत हो गया। उसके बाद देखिए नाग एंटी टैंक मिसाइल है, नाग जो है एंटी टैंक मिसाइल है, yes it is a correct matched, ठीक है। और पिनाका जो है यहाँ पे हल्का लड़ाकू विमान है, नहीं, ये क्या है, रॉकेट लॉन्चर है। ये क्या है, रॉकेट लॉन्चर है, जो एक मिनट में कई सारे लॉन्चर, ठीक है, इट इज लॉन्चर. तो यहाँ पे याद रखना ये कौन सा, पिनाका। पिनाका क्या है, ये है रॉकेट लॉन्चर। और नाग जो है एंटी टैंक मिसाइल। नाग के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट आप नोट करिए, हो सकता है इस बार प्रीलिम्स में वो पूछा जाए, तो ध्यान देंगे। मैं तीन नाम लिख रहा हूँ, तो एक है हेलीना, ठीक है, एक है हेलीना, दूसरा है ध्रुवास्त्र, ध्रुवास्त्र, और तीसरा नाम मैं कहता हूँ यहाँ पे दैट इज नामिका, ठीक है, नामिका, इसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं N A M I C A, ठीक है, बिल्कुल ध्यान देंगे यहाँ पे। ये सब क्या है, नाग मिसाइल के ही से संबंधित हैं। तो देखो हेलीकॉप हेली से हेलीकॉप्टर से लॉन्च होने वाला मिसाइल नाग का वो वर्जन हेलीना कहलाता है। वैसे ही एयरफोर्स में ध्रुवास्त्र भी यूज किया जाता है, ठीक है ना, जो एयरफोर्स वर्जन है। उसके बाद देखते हैं Namika, Nag missile carrier, Nag missile carrier, तो ये क्या हो गया आपका, नामिका हो गया। तो नाम, ये तीनों नाम, ये ध्रुवास्त्र पूछ चुका है अभी हाल फिलहाल के एग्जाम में, ठीक है, और ये हेलिना और नामिका को भी याद रखेंगे, सब नाग से संबंधित है। और नाग को अगर आपको सरफेस टू एयर या सरफेस टू सरफेस पूछा जाए क्या होगा, सतह से हवा, सतह से वायु, तो नाग सांप जो है जब अटैक करता है तो कहाँ, जमीन में ही जाता है, तो सरफेस टू सरफेस है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। कौन सा इनिशियल वर्जन, उसके बाद तो हम हेलीकॉप्टर वर्जन भी स्टार्ट लिया है, ये सब चीज़ें। तो जब स्पेसिफिक नाम दिया होगा तो आप सरफेस टू सरफेस उस केस में नहीं कर सकते, लेकिन सिर्फ नाग दिया है तो ये एंटी टैंक मिसाइल है और सरफेस टू सरफेस है, ठीक है। ये बात सभी क्लियर हो गई। आगे बढ़े तो इसका उत्तर क्या होगा, कौन सा सही सुमेलित है, सी जो है इसका एंटी टैंक मिसाइल, सी इसका सही ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं यहाँ पे।
निम्नलिखित में से किसे भारतीय स्वदेशी मिसाइल कार्यक्रम का जनक कहा जाता है? डॉक्टर राजा रमन्ना नहीं, इनको फादर ऑफ एटम बम कहा जाता है। परमाणु बम के जनक किनको कहा जाता है? डॉक्टर राजा रमन्ना को कहा जाता है परमाणु बम के जनक। ठीक है, तो ये तो क्या है, न्यूक्लियर साइंटिस्ट हो गए। उसके बाद देखिए यू आर राव, ये भी स्पेस, ये स्पेस साइंटिस्ट है। इसके बाद प्रोफेसर एम जी के मेनन, ये भी स्पेस साइंटिस्ट है। डॉक्टर अब्दुल कलाम जो बहुमुखी प्रतिभा से आ, से युक्त थे, वो क्या है, पहले स्पेस सेंटर में भी काम कर चुके हैं। और वो जो आर्यभट्ट भारत का जो उन्नीस अप्रैल को जो हमने सब उन्नीस सौ पचहत्तर को जब हमने पहला लॉन्च किया था, उसके पहले जो है डॉक्टर कलाम जो है स्पेस सेंटर में भी वो काम कर चुके हैं। लेकिन बाद में उनको नेतृत्व दिया गया डिफेंस सेक्टर में, और भारत को मिसाइल के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लिए किनका योगदान था? इन्हीं का योगदान था, किनका? डॉक्टर कलाम का था। तो इसलिए इनको क्या है, मिसाइल कार्यक्रम के जनक कहा जाता है। अभी हमने पढ़ा आई जी एम डी पी, ये वही कार्यक्रम के तहत स्टार्ट किए थे। तो इन्होंने जो मिसाइल बनाया, पांचों मिसाइल बना के भारत को आत्मनिर्भर कर दिया था। उसके बाद एक और है doctor Tessy Thomas. Doctor Tessy Thomas जो हैं ये बहुत बड़ी शख्सियत हैं, जो डिफेंस जो है साइंटिस्ट हैं। तो इनका जो है अग्नि सीरीज के मिसाइल बनाने में पूरा योगदान है। ये बहुत बड़ी हस्ती हैं। कभी भी महिला सशक्तिकरण के बारे में कोई भी एग्जाम्पल आपको लिखना हो, आप इसे ज़रूर लिखिए। ये बहुत बड़ी शख्सियत हैं और भारत को, भारत की जो सबसे पावरफुल बैलिस्टिक मिसाइल कौन सा, अग्नि सीरीज के मिसाइल बनाने में डॉक्टर टेसी थॉमस का ही योगदान है। इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, अग्निपुत्री कहा जाता है। और इस, इनको एक और नाम से जाना जाता है, फाद जो है मिसाइल वुमेन के नाम से इनको भी जाना जाता है। तो ये याद रखेंगे। और ये इनका जो है कार्यकाल भी है कि हम कहें तो काफ़ी सारा इनका योगदान जो है भारत को दिया गया है। डॉक्टर कलाम के साथ काम करने का लंबा अनुभव है इनके साथ, ठीक है। अब यहाँ देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है। तो ऊपर नौ, नौवां क्वेश्चन का आंसर क्या है, डी हो जाएगा। देन टेंथ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, डीआरडीओ द्वारा स्वदेश, स्वदेश में विकसित देश की पहली सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। सबसोनिक को मैंने बताया था, याद रखिए, सबसोनिक मतलब सबसोनिक, सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। तो सबसोनिक का मतलब यहाँ पे ये होता है एक मैक से कम, एक मैक से कम जिसकी स्पीड हो, है ना, ध्वनि की स्पीड से इसे कंपेयर किया जाता है, तो एक मैक से इसकी स्पीड कम हो तो उसे क्या कहते हैं, सबसोनिक मिसाइल कहते हैं। अब ये क्रूज मिसाइल है, क्रूज मिसाइल कैसे चलता है, एरोडायनेमिक पाथवे में चलता है। एरोडायनेमिक जैसे जेट विमान वगैरह चलता है ना, ठीक है, यानी एटमॉस्फेयर के बाहर नहीं जाता। यानी कि यहाँ पे सबसोनिक आ रहा है, एक मैक से कम है तो एक कम हाइट पे जनरली ये चलती है, राडार वाडार के पकड़ में आसानी से नहीं आती। तो ये क्या है, कौन सी मिसाइल है ये देखते हैं। निर्भय, प्रहार, पृथ्वी, नाग। तो नाग के बारे में तो हमने देखा एंटी टैंक मिसाइल है, पृथ्वी के बारे में हमने पढ़ा सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। उसके बाद क्या है, प्रहार भी क्या है, एक मिसाइल है, लेकिन सबसे पहले निर्भय मिसाइल जो है यहाँ पे बनाया गया था। भारत की पहली सबसोनिक क्रूज मिसाइल का नाम क्या है, निर्भय है। Option number A is correct answer. Question number next में चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, धनुष क्या है, what is Dhanush? Radar, artillery gun, rocket या एंटी टैंक। तो एंटी टैंक तो नाग अभी पढ़ ही लिए थे, तो ये तो नहीं हो सकता, रॉकेट भी नहीं होगा, बचा दो आर्टिलरी गन और राडार। तो राडार का नाम जो है याद, राडार का फुल फॉर्म क्या है, रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। ठीक है, राडार का फुल फॉर्म है। राडार और सोनार दो चीज़ें होती हैं, आपको पता होगा, है ना, फिजिक्स वाले चैप्टर में कवर किया था अभी इसे। तो यहाँ पे देखते हैं क्या है, धनुष क्या है। तो धनुष से संबंधित दो फैक्ट याद रखिएगा। हम क्या कहेंगे, पृथ्वी थ्री, पृथ्वी थ्री का जब भी उल्लेख होगा, है ना, ये इसका नेवल वर्जन है, इसी को हम धनुष कह देते हैं, इसी को हम धनुष कह देते हैं। ये पहला पॉइंट याद रखेंगे। लेकिन जब पृथ्वी थ्री के बारे में कुछ उल्लेख ही नहीं किया गया हो तो उस केस में याद रखें, आपने वो चीज़ सुना है, हॉविट्जर या बोफोर्स तोप सुने? तो बोफोर्स या हॉविट्जर तोप जो है, जो उसे आर्टिलरी गन कहते हैं, है ना, पहले पुराने ज़माने में जब राजा महाराजा या अंग्रेजों के साथ लड़ाई करते थे, तोप यूज़ करते थे अंग्रेज। तो वो तोप जो है, वो जो बैलगाड़ी का चक्कर नुमा जो है संरचना होता था और फिर तोप के गोले निकलते थे। लेकिन अब तो टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है, तो अब क्या करते हैं, आर्टिलरी गन यूज़ किया जाता है। तो ये आर्टिलरी गन भी है। तो धनुष के बारे में दोनों ऑप्शन देखना है, क्या पृथ्वी थ्री ऑप्शन में है, तो Prithvi three is also called Dhanush, उसे भी धनुष कहा जाता है, और आर्टिलरी गन को भी धनुष कहा जाता है। ठीक है, तो एक जो है तोप का नाम भी धनुष है और दूसरा मिसाइल का नाम भी धनुष है। तो ऑप्शन नंबर क्या है, बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तेजस क्या है? भारत में निर्मित पहला लड़ाकू विमान, हवा से हवा में मार करने वाले मिसाइल, दूर से संचालित विमान, सबसे तेज उड़ने वाले विमान। ठीक है, फास्टेस्ट फ्लाइंग एयरक्राफ्ट। आप बताइए, तेजस तो आपका पीएससी में पूछ चुका है, तो यहाँ पे ये आंसर तुरंत आपके दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए, क्योंकि प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है ताकि आप मिस्टेक करने से बच सकें। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं तेजस क्या है। तेजस भारत में निर्मित सबसे हल्का लड़ाकू विमान है विश्व का। और दूसरी बात इस तेजस के बारे में याद रखेंगे, ये सुपरसोनिक है, सुपरसोनिक मिसाइल है, और वो जब फ्यूल ख़त्म भी हो जाएगा तो वो एयर में ही अपना क्या रिफ्यूलिंग कर सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रिएक्टर भारत का पहला रिसर्च रिएक्टर है?
क्या क्या है? अप्सरा, साइरस, ध्रुव और कामिनी। तो देखो यहाँ पे अगर आपको पूछा जाए कोई भी टेक्नोलॉजी जब हम क्या है वास्तविक फॉर्म में लाने का प्रयास करते हैं, जैसे कि चाहे डिफेंस टेक्नोलॉजी हो, चाहे वो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हो, स्पेस टेक्नोलॉजी हो, तो पहले क्या करते हैं हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, हम अपनी टेक्नोलॉजी का प्रदर्शन करते हैं। अगर वो सक्सेस हो गया तो देन आफ्टर हम क्या करते हैं, रियल फॉर्म में उसे हम एग्जीक्यूट करते हैं। तो जैसे आपको पता होगा भारत का अपना पहला न्यूक्लियर रिएक्टर 1969 में स्थापित हुआ। कहाँ पे स्थापित हुआ? तारापुर में स्थापित हुआ। तो वो 1969 है और वो रियल वर्किंग था। लेकिन यहाँ पे क्या है, रिसर्च रिएक्टर है। अप्सरा को याद रखेंगे, 1956, 1956 में हम क्या किए थे, रिसर्च रिएक्टर जो है अप्सरा को यहाँ पे स्थापित किए थे। और ये जो है आपका रिसर्च रिएक्टर न्यूक्लियर सेक्टर में हम यहाँ पे एक प्रयोगात्मक या रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से इसे स्टार्ट किए थे। और आपको इस बात पे ध्यान रखेंगे, भारत में क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट थोरियम का भंडार है, जहाँ पे मोनाजाइट के बालू पाए जाते हैं वहाँ थोरियम मिलता है। तो जो थोरियम के भंडार पर क्या है आधारित, भारत में बहुत ज़्यादा ऐसा है थोरियम का भंडार है, तो उसमें हम एनर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या हो सकते हैं, आत्मनिर्भर हो सकते हैं। तो यहाँ पे सेल्फ सस्टेनेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम थोरियम पर हमारे ध्यान गया। लेकिन हमारी जो टेक्नोलॉजी थी वो यूरेनियम बेस पर स्टार्ट हुई और थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी अभी वर्तमान में जब हम थर्ड स्टेज के न्यूक्लियर प्रोग्राम में हैं तो वहाँ पे हम थोरियम को यूज़ करते हैं। खैर ये आगे बातें अनावश्यक चीज़ें मैं नहीं बताया, कुछ काम की चीज़ें ही बताया आपको, तो याद रखेंगे इसे, ठीक है। देन आफ्टर यहाँ तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, अप्सरा हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है, वो है आप देख रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पे, दैट इज द परमाणु रिएक्टरों में मॉडरेटर के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है। मॉडरेटर के रूप में किसका, मॉडरेटर समझते हैं आप, मंदक है ना। तो क्या क्या ऑप्शन है, कैडमियम रॉड, भारी जल, केवल जल, कोई नहीं। और न्यूक्लियर रिएक्टर से संबंधित दो चीज़ें और हैं, क्या है, परमाणु रिएक्टर में नियंत्रक यानी कंट्रोलर के रूप में क्या प्रयोग किया जाता है। सेम ऑप्शन में कैडमियम, भारी जल, जल और कोई नहीं। तो देखो इन दोनों प्रश्नों को सॉल्व करने के अलावा और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। आपका नाभिकीय रिएक्टर में, न्यूक्लियर रिएक्टर में कुछ भाग होता है। एक होता है कि वो ईंधन होता है, फ्यूल होता है। ये फ्यूल क्या हो सकता है, यूरेनियम 235 हो सकता है, हो सकता है प्लूटोनियम हो सकता है, थोरियम हो। लेकिन जब हम क्या करते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन होता है, उसे कहते हैं चेन रिएक्शन या श्रृंखला अभिक्रिया। चेन रिएक्शन या श्रृंखला अभिक्रिया। इसमें बेसिकली करते क्या है, कि हम क्या करते हैं, कोई भी यूरेनियम 235 को फ्यूल में क्या कर देते हैं, वहाँ पे डालते हैं, कहाँ पे, इस न्यूक्लियर रिएक्टर की भट्टी में, और वहाँ पे एक न्यूट्रॉन की बमबारी करते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक न्यूट्रॉन। तो जब बमबारी करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे बमबारी करेंगे तो यहाँ पे और जो है यहाँ पे टूटेगा, रेडिएशन निकलेगा और जो है तीन न्यूट्रॉन और निकल जाता है। तो तीन न्यूट्रॉन में फिर दो आके इसमें अटैक करेंगे, फिर से तीन निकला। तो प्रत्येक क्रिया में क्या है, तीन तीन न्यूट्रॉन निकलने लगते हैं और वो श्रृंखला अभिक्रिया चलने लगती है। और प्रत्येक चरण में नाभिकीय विखंडन न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, जिसके कारण जो है बहुत सारी ऊर्जा निकलती है बहुत भारी मात्रा में। ठीक है, अब ये इस बात को याद रखेंगे। तो यहाँ पे कुछ प्रमुख पद आते हैं। जब हम इस न्यूट्रॉन को क्या करेंगे, बहुत तेजी से न्यूट्रॉन का फॉर्मेशन हो रहा है क्योंकि श्रृंखला अभिक्रिया तेज हो गई, तो हमको उसको स्लो करना है। तो स्लो करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, मॉडरेटर या मंदक यूज करेंगे। और इस मंदक में हमारे पास क्या क्या रहेगा, हमारे पास रहेगा भारी जल, भारी जल हम इसे यूज करते हैं, ठीक है। दूसरा ग्रेफाइट यूज कर सकते हैं, ठीक, ग्रेफाइट यूज कर सकते हैं। और तीसरा आप याद रख लेना यहाँ पे एक और है, उसे हम कहते हैं B E two O, beryllium oxide, ठीक है। ये तीन चीजें मंदक के तौर पे यूज करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मंदक का तीनों ऑप्शन है क्या, भारी जल है, यस, बी इसका सही उत्तर है, ठीक। ये चीजें सब सभी को क्लियर हो गया। अब कंट्रोलर को समझिए, हम तो स्पीड को स्लो कर दिए, लेकिन जब हम वो जो न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर नाभिकीय अभिक्रिया चल रही है, न्यूक्लियर रिएक्शन चल रहा है, तो उसे हम क्या करना है, एक कंट्रोल तरीके से चलाना है। अनकंट्रोल हो गया तो ब्लास्ट हो सकता है, जैसे कि चेरनोबिल में हो गया था। तो यहाँ पे नियंत्रक के लिए हम क्या यूज करते हैं, कैडमियम की रॉड और बोरान की रॉड, बोरान और कैडमियम की छड़ें जो है हम प्रयुक्त करते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे ऑप्शन में है क्या, कैडमियम रॉड है, यस, यही इसका सही उत्तर है। भारी जल नहीं है, केवल पानी नहीं है और बाकी चीज़ें नहीं है। तो ये चीज़ें याद रखें, ये मंदक है और ये क्या है, नियंत्रक है, यानी कि कंट्रोलर। एक और नाम सुनते होंगे आप, उसे हम कहते हैं, क्या कहते हैं, कूलेंट। कूलेंट को हम क्या कहते हैं, शीतलक। तो शीतलक के बारे में जब पूछा जाए तो शीतलक में भी याद रखना, एक होता है डी टू ओ, भारी जल इसमें भी आ गया है ना, भारी जल उसमें भी था, मंदक में भी याद देखिए, और भारी जल इसमें भी है, डी टू ओ भी है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे एक क्या है, लिक्विड सोडियम भी हम प्रयोग करते हैं, लिक्विड सोडियम भी प्रयोग करते हैं और साधारण जल भी हम यहाँ पे प्रयोग कर सकते हैं। कूलेंट का काम करता है ये, क्योंकि जो थर्मल एनर्जी निकलेगा रिएक्शन के बाद, उसमें हम कूलेंट डाल देंगे तो वो वेपराइजेशन एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, हमने न्यूक्लियर रिएक्टर में पढ़ा है इसे, ठीक है। तो आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जाके उस सेशन को देख लें। तो यहाँ पे क्या करते हैं, मंदक में शीतलक में क्या आ गया, कूलेंट में भारी जल, जल और लिक्विड नाइट्रोजन, लिक्विड सोडियम, और इसमें मंदक में भारी जल, ग्रेफाइट और बेरिलियम ऑक्साइड। तो ये बार बार पूछा जाता है, याद रखेंगे, कई बार ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। एक और पूछा जाता है, सील्ड या परिरक्षक क्या होता है? तो न्यूक्लियर रिएक्टर को चारों तरफ क्या है, एक ऐसे आवरण से हम क्या करते हैं, लाइक उसे कवर कर देते हैं जिससे कि रेडिएशन बाहर निकल नहीं सके। तो हम क्या करते हैं, कंक्रीट की दीवार से पूरा सील्ड या परिरक्षक बनाते हैं, या स्टील की दीवार से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे याद रखेंगे इसे। तो ये दोनों उत्तर आई थिंक आप सभी को समझ आ गया होगा। अब चलते हैं आगे अगले स्लाइड में। तो अगले स्लाइड में देखिए, यहाँ पे देखते क्या है, राजस्थान के पोखरण में 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को दूसरा परमाणु परीक्षण किया गया, जिस मिशन का नाम था, ठीक है। यहाँ पे क्या है, स्माइलिंग बुद्धा, शक्ति 98, ऑपरेशन ड्रैकुला, उनमें से कोई नहीं, ठीक है। दो महत्वपूर्ण टेस्ट हुआ था, आपको पता होगा, पोखरण वन, पोखरण वन और पोखरण टू। तो पोखरण वन से संबंधित और पोखरण टू से संबंधित ये चीजें याद रखेंगे। देखो पोखरण वन से संबंधित जो चीजें थी वो थी स्माइलिंग बुद्धा, और पोखरण टू से टू से संबंधित जो कि उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था, है ना, तो यहाँ पे उन्नीस सौ अंठानवे में जो हुआ था, तो यहाँ पे उस समय जो है नाइन नाइन्टी एट जो है, तो शक्ति नाइन्टी एट जो है इस मिशन का नाम दिया गया था, शक्ति 98। इसमें जो है डॉक्टर कलाम, प्रोफेसर चिदम्बरम और डॉक्टर अनिल काकोडकर जो, जो है वर्तमान में भी जिनकी सेवाएं हमको मिल रही हैं, उनका बहुत बड़ा योगदान था। और इसमें क्या है याद रखेंगे, डीआरडीओ का भी योगदान था, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का भी योगदान था और सेना इंडियन आर्मी का भी योगदान था, ठीक है। पोखरण वन के बारे में ज़्यादा चीज़ें मैं नहीं बता रहा हूँ, आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि भारत में पोखरण वन का टेस्ट किस तारीख को किया गया था, इस बात को याद रखेंगे, ठीक। यहाँ पे किया गया था पोखरण टू ग्यारह मई और तेरह मई को, ठीक है, ग्यारह मई और तेरह मई को। इसलिए क्या है, ग्यारह मई को हम क्या मनाते हैं, क्या मनाते हैं, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस, नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाते हैं, क्योंकि ग्यारह मई को हमने यह टेस्ट किया था। पोखरण वन के बारे में कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि किस तारीख को हमने इसे क्या है आप लाइक टेस्ट किया था और किस उद्देश्य के लिए किया गया था। हमारा उद्देश्य बिल्कुल भी नहीं था, याद रखेंगे, पोखरण वन के समय में परमाणु बम बनाना। पोखरण टू के समय हमने परमाणु बम बनाया। हमने टोटल पांच टेस्ट किया था। पांच टेस्ट में क्या है, हमारा एक न्यूक्लियर बम भी था, तीन जो है, जो है एनर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी था, एक हमारा जो है हम ये देखेंगे, एक हमारा जो है फ्यूज़न वाला भी रिएक्टर के लिए भी था, मतलब फ्यूज़न टेस्ट था कह सकते हैं। तो यहाँ पे न्यूक्लियर रिएक्टर, न्यूक्लियर फ्यूज़न भी है, न्यूक्लियर फ्यूज़न भी, भी है, मतलब दोनों प्रकार के टेस्ट हुए थे पोखरण टू के समय में, टोटल पाँच था। ये बातें याद रखेंगे।
उसके बाद देखते हैं भारतीय परमाणु कार्यक्रम के जनक कौन है? विक्रम साराभाई, होमी जहांगीर भाभा, सत्येंद्रनाथ बोस और मेघनाथ साहा। ठीक है, इसमें ऊपर के जो है आ, जो है तीनों चीजें आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। सी आपको व्यापम में पूछा जा चुका है, बाकी दो पीएससी में पूछ चुका है। ठीक है, विक्रम साराभाई जो है हम देखेंगे ये है विक्रम साराभाई किसमें है? स्पेस के सेक्टर में इनका योगदान है। तो क्या है, परमाणु कार्यक्रम है, तो फादर ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी पूछा जाता तो डॉक्टर विक्रम साराभाई आता। डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा, यस, इन्होंने ही सबसे पहले क्या है बिफोर इंडिपेंडेंस, आपको बता दें बिफोर इंडिपेंडेंस जो है डॉक्टर भाभा और सर दोराबजी टाटा की मदद से Tata institute of fundamental research उन्नीस सौ अंठानवे में इसकी स्थापना, उन्नीस सौ पैंतालीस में इसकी स्थापना हो गई थी। 1945 में Tata institute of fundamental research, तो उसमें योगदान था किसका? डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा का। ठीक है, और आपको बता दें ये एग्जाम में पूछा जा चुका है 1948 में क्या बना था? एटॉमिक एनर्जी कमीशन बना था, परमाणु ऊर्जा आयोग बना था, ये पीएससी में पूछ चुका है। और उन्नीस सौ चौवन में याद रखेंगे बना था क्या है, DAE, department of atomic energy, परमाणु ऊर्जा विभाग बना था। ठीक, तो परमाणु ऊर्जा आयोग 1948, आज़ादी के जस्ट तुरंत बाद, और उन्नीस सौ चौवन में परमाणु ऊर्जा विभाग बना। क्लियर हो गया। तो उसके बाद देखते हैं जो है बी इसका सही उत्तर तो आपको मिल ही गया, बाकी बारों के बारे में देख लेते हैं। सत्येंद्र नाथ बोस एक ऐसे साइंटिस्ट है, बहुत बड़े साइंटिस्ट जो भारत के, जो अल्बर्ट आइंस्टीन साहब के साथ जो है काम किए थे, और बोस आइंस्टीन जो है सांख्यिकी का सिद्धांत उन्होंने दिया था। और याद रखेंगे जैसे हम इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन वगैरह पढ़ते हैं तो एक पार्टिकल ऐसा भी होता है जिसे हम बोसॉन कहते हैं, तो उस बोसॉन कण की खोज का जो श्रेय जो है डॉक्टर सत्येंद्रनाथ बोस को दिया जाता है, इसलिए उनके नाम को उनको समर्पित करते हुए बोसॉन नाम दिया गया। मेघनाथ साहा जो है ये भारत में खगोलविद है, महान खगोलविद है। तो इस प्रकार इस सेशन में हम देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को कवर किए, देखते हैं कुछ और क्वेश्चंस की ओर। तो यहाँ पे देखेंगे अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे क्या है, भाभा परमाणु अनुसंधान बार्क स्थित है कहाँ पे? मुंबई, हैदराबाद, बेंगलुरु और कोलकाता। एक्चुअल में देखा जाए तो एक जगह है मुंबई के पास, उसे हम कहते हैं ट्रॉम्बे। ट्रॉम्बे जो है यहाँ पे क्या है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है। तो सबसे नियरेस्ट ऑप्शन यही है, इसलिए हम ए ऑप्शन इसको सही करेंगे। ये बातें सभी क्लियर हो गई। अब आपको ये ट्रॉम्बे के बारे में खास बात और बता देते हैं। एक तो इसका सेंटर है आपने जान लिया, दूसरा भारत में भारी जल डी टू ओ है ना, डी टू ओ जो बनाया जाता है ये कहाँ बनाया जाता है? इसी ट्रॉम्बे में बनाया जाता है। ये बातें आपको ध्यान रखनी है। क्लियर हो गया आप सभी को? तो इस प्रकार आज के सेशन में हमने केवल 18 क्वेश्चंस को कवर किया है, बट ये क्वेश्चन आपके लिए यूजफुल है। नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे करंट के कुछ पार्ट को भी समाहित करते हुए, और कुछ ऐसे नए टाइप के क्वेश्चंस भी लेंगे जो बार-बार एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो उन सभी क्वेश्चंस के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, have a nice day.